ब्रेकिंग न्यूज बॉलिवूड पैंट गीली हो जाएगी तेरी पैंट गीली दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले और साइड में बेल आइकन को दबा दे और दोस्तो वीडियो को लाइक करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाएं और वीडियो शेयर करके भी सुपरस्टार विनोध खन्ना का जन्म 6 अक्टूबर 1946 पेशावर पाकिस्तान में हुआ दोस्तों अगर आपको पता नहीं है तो आपको बताते चलें कि टॉप के स्टार विनोध खन्ना अब हमारे बीश नहीं है आजादी के समय हुए बटवारे के बाद उनका परिवार पाकिस्तान से मुंबई आकर बस गया विनोध बश्पन में बेहत शर्मीले थे स्कूल के दोरान उन्हें एक टीचर ने जबरदस्ती नाटक में उतार दिया और उन्हें अभिने की कलाब पसंद आई बोर्डिंग स्कूल में पढ़ाई के दोरान विनोध खन्ना ने सोलबा साल और मुगले आजम जैसी फिल्म में देखी और इन फिल्मों ने उन पर गहरा असर छोड़ा हैंडसम विनोध खन्ना को सुनीर दत ने मन का मीत फिल्म में विलन के रूप में लौँच किया ये फिल्म दत ने अपने भाई को बतौर हीरो लौँच करने के लिए बनाई थी वो तो पीछे रह गए लेकिन विनोध खन्ना की गाड़ी चल निकली गुलजार द्वारा निरदेशित मेरे अपने से विनोध खन्ना को चर्चा मिली और बतौर नायक वो नजार आने लगे अमिताब बच्चन और विनोत खन्ना की जोड़ी को तो दर्शकों ने भी काफी पसंद किया हेरा फेरी, खोन पसीना, अमरकबर एंथोनी, मुकदर का सिकंदर, ब्लॉक बस्टर फिल्म सावित हुई तो चरिए रूबरू करवाते हैं विनोत खन्ना के तीनों साहब जातों से विनोत खन्ना की छोटे बेटे का नाम साक्षी खन्ना है साक्षी खन्ना एक फिल्म प्रोड्यूसर है, साक्षी खन्ना दिखने में काफी स्मार्ट नजर आते है विनोत खन्ना के बड़े बेटे का नाम राहूल खन्ना है राहूल खन्ना एक बॉलिवूड एक्टर है ये बॉलिवूड की कई फिल्मों में नजर आ चुके हैं जैसे की वेकपसेड, लवाचकल, अर्थ, लीला, आदी राहूल खन्ना दिखने में बेहधी हैंडसम है विनोत खन्ना के मजले बेटे का नाम अक्षै खन्ना है और अक्षै खन्ना को तो सब जानते ही हैं कि वो बॉलिवूड के मजे हुए एक्टर है और फिल्मों में हर तरह के किरदार निभाए हैं दोस्तो आपको विनोत खन्ना की एक्टिंग कैसी लगती है कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं और अगर आप भी उनके फैन है तो वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेर करें धन्यवाद